पिछले कई दशक से भारतीय वायुसेना के मिग-21 फाइटर जेट उड़ाने के चलते हमारे देश के पायलटों की कीमती जान जा रही थी, लेकिन अब इन फ्लाइंग-कॉफिन को पूरी तरह से बाय-बाय कर दिया गया है, क्योंकि स्वदेशी लड़ाकू विमान एलसीए तेजस ने मिग-21 की जगह ले ली है. क्यों और कैसे, आज हम उसी पर बात करने जा रहे हैं. नमस्कार दोस्तों, मैं हूं neeraj rajput और आप देख रहे हैं Final Assault, रक्षा, सुरक्षा, सामरिक मामले और जियोपॉलिटिक्स पर आधारित देश का पहला डिजिटल प्लेटफॉर्म. इसलिए आप ये वीडियो जरूर देखिए, पूरा देखें. साथ ही जितने भी मेरे नए साथी ये वीडियो देख रहे हैं, मैं उनसे कहूंगा कि चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, यानी Final Assault को सब्सक्राइब जरूर करें, ताकि आपको मेरे नए वीडियोस के बारे में सही समय पर इंफॉर्मेशन मिलती रहे और देश दुनिया की रक्षा सुरक्षा से जुड़ी सटीक जानकारी से पूरी तरह अपडेट रहें. क्योंकि नेशनल सिक्योरिटी यानी राष्ट्रीय सुरक्षा की जिम्मेदारी सिर्फ सेना के कंधों पर ही नहीं है, हर एक देशवासी पर है. पिछले 60 सालों से यानी 1960 के दशक से भारत की हवाई सुरक्षा की जिम्मेदारी मुख्य तौर से रूस में बने मिग-21 लड़ाकू विमानों के हवाले थी. मिग-21 भारत के पहले सुपरसोनिक फाइटर जेट थे और पहला मिग-21 1963 में भारतीय वायुसेना में शामिल हुआ था. यानी इस साल वर्ष 2023 में मिग-21 ने भारत में 60 साल पूरे कर लिए हैं. पिछले 60 सालों में भारतीय वायुसेना ने कम से कम 900 मिग-21 लड़ाकू विमानों को उड़ाया है. इनमें से करीब 650 भारत में ही बने थे और बाकी रूस से भारत ने सीधे लिए थे. लेकिन पिछले 15-20 सालों से इन फाइटर जेट के क्रैश की घटनाएं बड़ी संख्या में सामने आ रही थी. आंकड़ों की माने तो पिछले 60 सालों में वायुसेना के 400 से ज़्यादा मिग-21 विमान दुर्घटना का शिकार हुए हैं, यानी क्रैश हुए हैं. इन दुर्घटनाओं में भारत के 170 जांबाज पायलटों की जान गई थी. बड़ी संख्या में हमारे देश के फाइटर पायलट्स की जान क्रैश में होने से लोगों में गुस्सा था. वायुसेना में इस बात की नाराजगी थी कि नए फाइटर जेट क्यों नहीं मिल रहे हैं. यहाँ तक कि बॉलीवुड की रंग दे बसंती मूवी भी इसी थीम पर ही बनी थी. लेकिन वायुसेना के पास इन MiG-21 फाइटर जेट को रिप्लेस करने के लिए कोई नया लड़ाकू विमान ही नहीं था. इसलिए वायुसेना की मजबूरी थी कि देश की एयर स्पेस की सुरक्षा इन्हीं फाइटर जेट से की जाए. हालांकि सुखोई फाइटर जेट्स भी आए, मिराज भी आए, जगुआर भी आए, लेकिन मुख्य तौर से मिग-21 के पास थी. लेकिन जब प्रेशर पड़ा तो वायुसेना ने मिग-21 को अपग्रेड किया और इन्हें नया नाम दिया गया बाइसन, मिग-21 बाइसन. लेकिन क्रैश होने का सिलसिला जारी रहा. वर्ष 2019 में बालाकोट एयर स्ट्राइक के बाद जब पाकिस्तान ने भारत पर हवाई हमले करने की कोशिश की तो भारतीय वायुसेना के इन्हीं MiG-21 बाइसन फाइटर जेट ने हमले को नाकाम किया था. इसी मिग-21 बाइसन में सवार होकर विंग कमांडर अभिनंदन ने पाकिस्तान के एफ सिक्सटीन फाइटर जेट को मार गिराया था. पाकिस्तान ने एफ सिक्सटीन अमेरिका से लिए हुए हैं. ऐसे में मिग-21 के लिए एक बड़ी उपलब्धि मानी गई, क्योंकि अमेरिका रूस के इन मिग-21 को रस बकेट का नाम देता था, यानी कि जंग लगी हुई बाल्टी से ज्यादा कुछ नहीं मानता था. भारत और पाकिस्तान के बीच हुई इस डॉग फाइट में पाकिस्तान को दुम दबाकर भागना पड़ा.
लेकिन विंग कमांडर अभिनंदन का MiG-21 फाइटर जेट जो था इस डॉग फाइट में क्रैश हो गया और उन्हें पाकिस्तान ने बंदी बना लिया था. हालांकि भारत के दबाव में पाकिस्तान ने विंग कमांडर अभिनंदन को छोड़ दिया था और वापस आने के बाद उन्हें यानी विंग कमांडर अभिनंदन को वीर चक्र से नवाजा गया. उनकी बहादुरी के लिए उन्हें प्रमोट किया गया वायुसेना में और ग्रुप कैप्टन बनाया गया. पाकिस्तान के खिलाफ जब वर्ष 2019 में डॉग फाइट हुई थी यानी बालाकोट एयर स्ट्राइक के बाद, तब विंग कमांडर अभिनंदन श्रीनगर के करीब अवंतीपुरा की एयरबेस पर तैनात थे. उनके मिग-21 बाइसन की स्क्वाड्रन भी यहां तैनात रहती थी. उनकी 51 स्क्वाड्रन को स्वाड आर्म के नाम से भी जाना जाता था. पिछले साल यानी कि सितंबर 2022 में करीब एक साल पहले उनकी स्क्वाड्रन को रिटायर कर दिया गया क्योंकि उनकी स्क्वाड्रन के मिग-21 बाइसन भी काफ़ी पुराने हो चुके थे. अब मैंने ये इसलिए कहा था कि lca tejas ने मिग-21 की जगह ले ली है क्योंकि अब इसी अवंतीपुरा एयरबेस पर यानी जम्मू कश्मीर के बेहद ही सेंसिटिव एयरबेस अवंतीपुरा पर lca tejas को तैनात किया गया है. पिछले एक साल से ये बेस खाली पड़ा था, लेकिन पाकिस्तान कोई नापाक हरकत न कर दे इसलिए अब यहाँ tejas fighter jet को तैनात किया गया है. डीआरडीओ और एचएएल द्वारा तैयार किए गए light combat aircraft LCA Tejas की अभी तक वायुसेना में दो स्क्वाड्रन हैं, यानी 40 के करीब जो है तेजस हैं. ये दोनों ही स्क्वाड्रन तमिलनाडु में कोयम्बटूर के करीब सुलूर एयरबेस पर तैनात रहती है. एक स्क्वाड्रन का नाम है फ्लाइंग डैगर्स तो दूसरी का है फ्लाइंग बुलेट. अगर ये दोनों सुलूर में तैनात हैं स्क्वाड्रन तो अवंतीपुरा में कौन सी नई स्क्वाड्रन है? तो इसका जवाब है डिटैचमेंट. सुलूर एयरबेस पर तैनात lca tejas की एक डिटैचमेंट को अवंतीपुरा में तैनात किया गया है, यानी कुछ LCA fighter jet और उससे जुड़े पायलट, इंजीनियर और टेक्नीशियंस को यहां भेजा गया है सुलूर एयरबेस से, ताकि जब तक किसी नई फाइटर जेट की स्क्वाड्रन यहां तैनात नहीं हो जाती है अवंतीपुरा में, जम्मू कश्मीर में, तब तक तेजस ही वहां से जम्मू कश्मीर और उससे सटी हुई एलओसी यानी पाकिस्तान से सटी हुई लाइन ऑफ कंट्रोल की एयर स्पेस की निगहबानी करेंगे. ये डिटैचमेंट ठीक वैसी ही है जैसे कि पूर्वी लद्दाख में चीन के खिलाफ वायुसेना ने MiG-29 फाइटर जेट की तैनात कर रखा है, यानी डिटैचमेंट तैनात कर रखी है. हालांकि इन मिग-29 लड़ाकू विमानों की स्क्वाड्रन पंजाब के एक फ़ॉरवर्ड एयर बेस पर तैनात रहती है, लेकिन 2020 में जब गलवान घाटी की लड़ाई हुई थी उसके बाद से भारतीय वायुसेना ने मिग-29 की डिटैचमेंट लद्दाख में तैनात कर रखी है. 26 जुलाई यानी कारगिल विजय दिवस के मौके पर खुद वायुसेना की पश्चिमी कमान के air officer commanding in chief air marshal PM Sinha खुद अवंतीपुरा फ़ॉरवर्ड एयर बेस पहुंचे और वहां तैनात तेजस के एयर क्रू से मुलाकात की. उनकी तस्वीरें भी सामने आई तेजस में बैठे हुए, और उन्होंने ऑपरेशनल तैयारियों के लिए जो यहाँ पर तैनात जो फाइटर पायलट्स हैं और साथ ही क्रू मेंबर्स हैं उनकी प्रशंसा भी की. जैसा हम जानते हैं कारगिल युद्ध में अवंतीपुरा एयरबेस से ही वायुसेना ने पाकिस्तान के खिलाफ ऑपरेशन सफेद सागर छेड़ा था. ऐसे में जब एयर मार्शल सिन्हा की तेजस के साथ तस्वीरें सामने आई तब जाकर पता चला कि lca tejas को पाकिस्तान के खिलाफ तैनात कर दिया गया है.
इससे पहले भी कई बार खबरें आई थी कि तेजस को राजस्थान में पाकिस्तानी सीमा से सटे फ़ॉरवर्ड एयर बेस पर देखा गया है, लेकिन पहली बार आधिकारिक तौर से वायुसेना की पश्चिमी कमान ने जानकारी देशवासियों के साथ साझा की है कि lca tejas को फ़ॉरवर्ड एयर बेस पर तैनात किया गया है और वो भी जम्मू कश्मीर के अवंतीपुरा में. भारत के पास फिलहाल दो स्क्वाड्रन, जैसे मैंने बताया, 40 LCA tejas fighter jet है. इसके अलावा वायुसेना ने तिरासी L C A mark one A की डील एच ए एल से की है, जो इसका उत्पादन करती है. ये मार्क वन ए इन 40 तेजस से एडवांस है और माना जा रहा है कि अगले साल तक पहला mark one A fighter jet बनकर तैयार हो जाएगा. यही वजह है कि वायुसेना ने पुरानी मिग-21 की स्क्वाड्रन की जगह इन lca tejas की तैनाती शुरू कर दी है. वायुसेना में फिलहाल MiG-21 की तीन और स्क्वाड्रन हैं, यानी 50 के करीब MiG-21 फाइटर जेट और हैं और ये तीनों ही स्क्वाड्रन जो है वो पाकिस्तान से सटी जो बाउंड्री है, यानी कि राजस्थान की जो सीमा है, उसके एयर फ़ॉरवर्ड एयर बेस पर तैनात रहती हैं. और ये सभी 50 जो MiG-21 फाइटर जेट हैं ये भी वर्ष 2025 तक पूरी तरह से रिटायर हो जाएंगे. इसके बाद भारतीय वायुसेना के पास MiG-21 फाइटर जेट कोई नहीं बचेगा. तब तक L C A mark one A भी बड़ी संख्या में वायुसेना में शामिल हो सक, हो सक, हो जाएंगे. दरअसल भारत ने अपना स्वदेशी LCA fighter jet इन MiG-21 को रिप्लेस करने के लिए तैयार किया था, यानी MiG-21 को पूरी तरह से बाय-बाय करने का अब समय आ गया है, यानी कि बाय-बाय कर दिया गया है, क्योंकि स्वदेशी lca tejas चीन और पाकिस्तान दोनों से टक्कर लेने के लिए कमर कस चुका है. वो इसलिए क्योंकि जो अवंतीपुरा एयरबेस है, जो फ़ॉरवर्ड एयर बेस है, जो जम्मू कश्मीर में है, वहाँ से पाकिस्तान की सीमा और साथ ही पूर्वी लद्दाख बेहद करीब है और अगर दोनों देशों की तरफ से किसी भी तरह की कोई भी नापाक हरकत होती है या फिर किसी तरह की करतूत होती है तो उनका जवाब देने के लिए हमारा lca tejas पूरी तरह से तैयार रहेगा और पहले से MiG-29 तो पूर्वी लद्दाख में तैनात है ही है. धन्यवाद। जय हिंद.